हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और सुबह मैंने बेटे को स्कूल भेज दिया है और घर का काम सारा ख़त्म किया। लेकिन ये कैंडी के ड्रामे सुबह सुबह चालू हैं और इसके सारे ड्रामे ये सुबह सुबह होते हैं ट्रीट के लिए। उसको ट्रीट चाहिए, ट्रीट खाना चाहती है मगर ये खाना खाना नहीं चाहती है। बड़ी मुश्किल से मैंने इसको फिर खाना खिलाया। अगर कभी हम बीमार हो जाएँ या किसी रीज़न से हम कहीं चले जाएँ तो बहुत मुश्किल हो जाती है, क्योंकि ये खुद से खाना नहीं खाती हैं। इसकी आदत है, इसे हाथ से ही खिलाना पड़ता है हमेशा। इसे खाना खिलाया हमने, मैंने सारा घर का काम ख़त्म किया, फिर मैं सारे काम को चीरते हुए निकली पार्क की ओर अपने बच्चों को लेके। मैं और मेरी फ्रेंड हमने बैडमिंटन खेलने की बहुत कोशिश की, मगर हम खेल नहीं पा रहे थे। कोशिश तो हमने काफ़ी की।
अच्छा।
खेलते खेलते काफ़ी लेट भी हो गया हमें, तो हमने सोचा घर चलते हैं। घर आए, चाय वाय बनाई हमने, कुछ काम ख़त्म करके मैंने डिनर की तैयारी शुरू कर दी। चावल को नहला के मैंने किनारे कर दिया कि वो अच्छे से भीग जाए। उसके बाद बेसन को भी भिगा के मैंने साइड में कर दिया। पकौड़ी की तैयारी की। पकौड़ी में नॉर्मली मैं ज़्यादा कुछ नहीं डालती हूँ। मिर्ची का यूज़ मैं कम करती हूँ क्योंकि मेरा बेटा फिर नहीं खाता। आप लोग अपने हिसाब से मिर्ची डाल लेना। मेरे ख्याल से सबको कढ़ी पकौड़ी बनानी आती है। मैं प्याज की पकौड़ी बनाती हूँ, प्लेन पकौड़ी मुझे पसंद नहीं है। आपको जैसी पसंद है आप वैसे बनाओ, सबका अपना अपना टेस्ट होता है। पकौड़ी बनने के बाद बहुत tasty लगती है ना देखने में, तो लगता है ऐसे ही खा लो। हम यूपी वाले बिना दही की कढ़ी बनाते हैं। हमारे पास एक इंग्रेडिएंट्स होता है, खटाई कहते हैं उसको। वो सब कुछ मैंने डाला, हल्दी, हींग वगैरह, राई सब कुछ डाल के मैंने उसमें जो बेसन घोल के रखा था वो मैंने डाल दिया। खटाई डालने से ना हमारी दही खट्टी हो जाती है। और ये हमारी कढ़ी रेडी है। और ये रहे चावल, इस चावल को मैंने पकाया है, वो भीगे हुए चावल नहीं है। और ये रही कढ़ी, ये मैंने बेटे को खाना दिया। Thank you for watching my channel, please like and subscribe. Thank you, take care.